सब्सक्राइब करें ABP Ganga.
2019 के चुनावी नतीजों के बाद कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने इस्तीफा दिया। तो अब Uttar Pradesh कांग्रेस कमेटी के तमाम पदाधिकारियों ने भी इस्तीफे की पेशकश कर दी है। राहुल गांधी के समर्थन में इस्तीफा देने वालों में आराधना मिश्रा जी भी हैं, हमारे साथ बातचीत करने के लिए हैं। मैम, ये इस्तीफे की वजह क्या थी? राहुल जी इस्तीफा वापस लेना चाहते, क्या मतलब आप लोग चाहते हैं?
देखिए, सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहती हूँ कि पूरी निष्ठा और ईमानदारी के साथ 2019 के चुनाव में राहुल जी ने पूरी मेहनत की, पार्टी की बात उन्होंने बड़ी मजबूती से, चाहे Uttar Pradesh हो, Uttar Pradesh के बाहर, पूरे देश में रखी। पर जो परिणाम हमें जिसकी उम्मीद थी वो नहीं आए, उसकी बहुत सारी वजह है। उसके सापेक्ष राहुल जी ने इस्तीफा दिया। मैं ये मानती हूँ कि जितनी जिम्मेदारी या उत्तरदायित्व राहुल गांधी जी का है, उतनी ही जिम्मेदारी और उत्तरदायित्व हर पार्टी के पदाधिकारी और कार्यकर्ता का भी है। और एक कार्यकर्ता के रूप में, एक पदाधिकारी के रूप में मैंने Uttar Pradesh कांग्रेस कमेटी के महामंत्री पद से और कांग्रेस विधानमंडल दल के उपनेता के पद से मैंने इस्तीफा दिया है। और मैं ये आ, मानती हूँ कि ये इस्तीफा केवल इसलिए है कि राहुल जी जिस पद पे हम लोग चाहते हैं, उनकी अध्यक्षता में अध्यक्षता में चुनाव लड़ा गया, वो उसी तरह उस पद पे बने रहें, कांग्रेस पार्टी को मजबूत करें, उनके समर्थन में ये इस्तीफा दिया गया है। मेरे साथ प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अन्य लोगों ने भी इस्तीफा दिया है और हमारी सिर्फ यही मांग है कि राहुल जी कांग्रेस पद पे अध्यक्ष पद पे बने रहें और उनके ही नेतृत्व में कांग्रेस पार्टी पूरे देश में लड़ाई लड़े और पूरी ताकत और मजबूती के साथ दोबारा हम वापस 2022 और 2024 के चुनाव में वापस आए। यही हमारी इच्छा है, यही हमारा राहुल गांधी जी से अनुरोध भी है।
2022 की बात करें तो बीजेपी ने 2022 के मिशन को फतेह करने के लिए अभी से तैयारियां शुरू कर दी हैं। बीएसपी भी कहीं ना कहीं तैयारियों में जुट गई है, लेकिन कांग्रेस अभी इस्तीफे इस्तीफे की मंजूरी इसी की ऊहापोह में है। तो 2022 कैसे पूरा होगा?
देखिए, ऐसा नहीं है कि काम नहीं हो रहा है, हम सब लोग अपनी अपनी जिम्मेदारियां निभा रहे हैं। अगर आप देखें तो Uttar Pradesh में भी भले ही हम पद पे ना रहें, पर हम अपनी जिम्मेदारी एक कार्यकर्ता के रूप में, पार्टी के ईमानदार सिपाही के रूप में हम हम काम करते रहेंगे और हम पूरे विश्वास के साथ कह सकते हैं कि प्रियंका जी, जो कि पूर्वी Uttar Pradesh की जनरल सेक्रेटरी भी हैं, और हम उनके नेतृत्व में बड़ी ताकत और मजबूती के साथ, और आप परिणाम देखिएगा 2022 के परिणाम कांग्रेस के पक्ष में होंगे, क्योंकि हम एक ट्रांसपेरेंट और बहुत ईमानदारी से पूरा नया गठन करने की हमें उम्मीद है और बहुत जल्दी वो सब आप सबके भी सामने होगा। और हम 2022 की तैयारी में अभी से जुट गए हैं। बहुत से सारी चीज़ें प्रत्यक्ष होती हैं, बहुत अप्रत्यक्ष होती हैं, बट प्रियंका जी के नेतृत्व में हम पूरी ईमानदारी से हम सभी लोग काम कर रहे हैं, काम करते रहेंगे। पद महत्वपूर्ण नहीं है, जिम्मेदारियां महत्वपूर्ण हैं।
धन्यवाद। ये हमारे साथ आराधना जी थी जिन्होंने कहा कि पद महत्वपूर्ण नहीं है, काम महत्वपूर्ण है और कांग्रेस अपने मिशन 2022 को पूरा करने के लिए अभी से जुट गई है और नतीजे इस बात की तस्दीक करेंगे। कैमरा पर्सन मेहदी हसन के साथ संतोष कुमार, ABP Ganga.